हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sikandar Mansuri. तो दोस्तों आज के इस video में हम रिव्यू करेंगे Voltas 1.4 ton 5 star air conditioner. दोस्तों Voltas का ये मॉडल अमेज़न पे दोस्तों 37,490 में अवेलेबल है, वो भी 1.4 ton 5 star air conditioner. दोस्तों आइए हम जानते हैं इस मॉडल के बारे में और इस मॉडल के दोस्तों सभी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन और टेक्नोलॉजी एंड फीचर्स भी हम इस video में कवर करेंगे। तो दोस्तों टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों Voltas का 1.4 ton 5 star air conditioner जब मैं ये video बना रहा हूँ, इसका प्राइस है दोस्तों ऑनलाइन अमेज़न पे 37,490 और ये 5 Star एयर कंडीशनर है दोस्तों और ये 2024 का नया मॉडल है। दोस्तों ये Voltas का ये 1.4 टन आपका up to 180 square feet area के हिसाब से सफिशिएंट है यानी। और दोस्तों इस एयर कंडीशनर का जो मॉडल नंबर और बाइंग लिंक है मैंने इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जहां से आप इस एसी का प्राइस भी चेक कर सकते हो या फिर मेरी दी गई लिंक से आप ये एयर कंडीशनर बाय भी कर सकते हो। तो दोस्तों अब बात करते हैं हम इस एयर कंडीशनर के सभी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्तों इस एयर कंडीशनर की जो I S C R rating है 5.00 की है और इस एयर कंडीशनर की दोस्तों जो कूलिंग कैपेसिटी है, इसकी कूलिंग कैपेसिटी है 4600 वाट की। इस एयर कंडीशनर में आपको कूलिंग कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। और दोस्तों Voltas का ये एयर कंडीशनर पूरे साल भर में 712.61 यूनिट पावर कंज्यूम करता है, यानी ये इस 1.4 ton 5 star air conditioner का दोस्तों एनुअल पावर कंजप्शन है दोस्तों। और दोस्तों इस एयर कंडीशनर की अगर हम नॉइस लेवल की बात की जाए तो Voltas के इस एयर कंडीशनर में आपको 37 डेसिबल का नॉइस लेवल देखने को मिल जाता है। दोस्तों प्राइस रेंज के हिसाब से जो आपको टेक्निकल स्पेसिफिकेशन मिल रहे हैं, मेरे हिसाब से ये बेस्ट है। मतलब दोस्तों आपको 37,490 के प्राइस में एक आपको 1.4 ton 5 star air conditioner मिल रहा है, वो भी 2024 का नया मॉडल। तो दोस्तों ये तो हो गए कुछ पॉइंट। अब हम जानते हैं दोस्तों इस एयर कंडीशनर के कुछ थोड़े से टेक्नोलॉजी एंड फीचर्स के बारे में। तो दोस्तों ये Voltas का एक इन्वर्टर एयर कंडीशनर है। दोस्तों इन्वर्टर एयर कंडीशनर का एडवांटेज यही होता है, इन्वर्टर एयर कंडीशनर दोस्तों मैक्सिमम इलेक्ट्रिसिटी सेविंग करने का काम करता है। इस एयर कंडीशनर में जो कॉम्प्रेसर लगा है वो इन्वर्टर कॉम्प्रेसर है दोस्तों। और ये एयर कंडीशनर में जो कॉइल्स यूज की गई है दोस्तों कॉपर्स वाली कॉइल है, यानी इंडोर और आउटडोर के अंदर और इवन जो कनेक्टिंग पाइप है वो सभी कॉपर्स मटेरियल की बनी है। कॉपर का एडवांटेज ये होता है दोस्तों, और कॉपर काफी ज्यादा लॉन्ग लास्टिंग होता है, कभी लीकेजिंग का इशू आ गया तो उसे इजीली आप रिपेयर करवा सकते हो, यानी ब्रेजिंग करवा सकते हो। Voltas के इस एसी में दोस्तों मेंटेनेंस से बचने के लिए, ताकि रस्टिंग वगैरह ना लगे, या फिर अगर आप किसी सीफेस एरिया में रहते हो, आपके घर के बाजू में कोई नाला वगैरह है, तो नॉर्मल दिक्कत क्या होती है, जो कॉइल्स की जो फिन्स वगैरह होती है जल्दी खराब होने लगती है और एसी के अंदर लीकेजिंग का इशू आता है रस्टिंग वगैरह लगने से, क्रोज वगैरह लगने से। तो Voltas के इस एयर कंडीशनर में दोस्तों आपको गोल्डन कलर की केमिकल कोटिंग दी गई है, जिससे एसी के अंदर मेंटेनेंस वगैरह जल्दी से क्रिएट नहीं होगा। बहुत सी मशीनों में ब्लू कलर की एंटी केमिकल कोटिंग आती है, किसी में गोल्ड कलर की केमिकल कोटिंग आती है। तो voltas के इस एसी में आपको गोल्ड कलर की केमिकल कोटिंग देखने को मिल जाती है, जो कि रस्टिंग से बचाती है एयर कंडीशनर को। और दोस्तों यूं ही नहीं है दोस्तों, voltas के इस एसी को आप चार अलग अलग मोड में, यानी यानी ये कहिए चार अलग अलग टनेज में कन्वर्ट करके चला सकते हो, एडजस्ट करके चला सकते हो। ये voltas का एडजस्टेबल एसी है, यानी आप 20% से लेके 120% तक आप इस एयर कंडीशनर के टनेज को एडजस्ट कर सकते हो मैनुअली। इस एयर कंडीशनर के रिमोट में आपको एक बटन मिल जाता है जिसमें लिखा होगा मोड, तो आपको इसमें चार मोड मिलेंगे, mode one, mode two, mode three, mode four, यानी 20% से लेके 120% तक आप इस एसी के टनेज को एडजस्ट कर सकते हो, वो भी परसेंटेज में। दोस्तों इस एयर कंडीशनर में पावर फ्लक्चुएशन से बचने के लिए आपको यहाँ पे स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन देखने को मिल जाता है। voltas का जो स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन है दोस्तों 110 वोल्ट से लेके 285 वोल्ट तक काम करता है। अगर इस रेंज के बीच में अगर आपके यहाँ पावर फ्लक्चुएशन होता है तो भी ऐसे में voltas के एसी में कोई हार्म नहीं होगा, ना एसी के पार्ट्स में कोई खराबी आएगी। दोस्तों कभी भी रेंज एक समान नहीं आती है, मतलब रेंज कभी कम होती है कभी ज्यादा होती है। ऐसे में आपको रिकमेंड करूंगा सेफर साइड अलग से स्टेबलाइजर आप जरूर लगाइए। कंपनी का जो इनबिल्ट स्टेबलाइजर होता है उसके भरोसे में कभी भी एसी को मत चलाओ, क्योंकि रेंज कभी अचानक से ज्यादा आ गई तो एसी ऐसे में दोस्तों एसी का जो पीसीबी होता है वो उड़ सकता है। तो आप हमेशा एयर कंडीशनर में सेफर साइड अलग से स्टेबलाइजर जरूर लगवाएं अगर आपके यहाँ पावर फ्लक्चुएशन की दिक्कत आती है तो। दोस्तों voltas का एयर कंडीशनर कूलिंग के साथ साथ एयर प्यूरिफिकेशन भी करता है, क्योंकि voltas के इस एयर कंडीशनर में anti dust filter with microbial coating देखने को मिल जाती है। इसका फायदा ये होता है दोस्तों, आपकी रूम की एयर के अंदर अंदर जितने भी इनविजिबल डस्ट पार्टिकल्स है, बारीक से बारीक डस्ट पार्टिकल, इन सारी चीजों को कलेक्ट करता है, इससे आपको क्लीन एयर मिलती है। यानी कूलिंग के साथ साथ आपको कुछ हद तक एयर प्यूरिफिकेशन भी मिल रही है। इस एयर कंडीशनर में दोस्तों आपको एक इंटरेस्टिंग फीचर देखने को मिलेगा जिसका नाम है मेमोरी फंक्शन, या फिर आप ये कह सकते हो मेमोरी रीस्टार्ट। मान लीजिए आपने एयर कंडीशनर को स्टार्ट किया है और आपने अपनी सेटिंग पे एसी को सेट कीजिए सेट किया है। मान लो आपने एसी का टेम्परेचर सेट किया था 23 डिग्री और आपने जो लोअर की जो फ्लैप की जो सेटिंग होती है उसको आपने अपने हिसाब से सेट किया था। तो मान लो अगर आपने एसी को बंद कर दिया या पावर चला जाता है और एसी बंद हो जाता है, तो आपने जो भी सेटिंग की होगी जब एसी ऑन होगा तो एसी उसी सेटिंग में ऑन होगा। तो आपको टेम्परेचर लोअर की सेटिंग को सेट करना नहीं पड़ेगा। जो भी आप टेम्परेचर सेट करते हो, लोअर की सेटिंग सेट करते हो, तो एसी बाय डिफॉल्ट आपकी सेटिंग को सेव कर लेता है। तो इसे बोलते हैं मेमोरी रीस्टार्ट फंक्शन, जो कि आपको Voltas एयर कंडीशनर में मिल रहा है। दोस्तों Voltas का ये एयर कंडीशनर आपको कैसा लगा, प्लीज आपकी राय मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना, मैं आपकी राय जरूर जानना चाहूंगा। हाँ दोस्तों, अगर आपको अभी भी कुछ भी क्वायरी है, डाउट है, कंफ्यूजन है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। दोस्तों इसके अलावा मैंने सभी ब्रांड पे, मैक्सिमम ब्रांड पे video बनाई है, आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके सभी video चेकआउट कर सकते हो, डाइकिन पे, एलजी पे, पैनासोनिक पे। और दोस्तों अगर आपको ये video जरा से भी अच्छी लगे प्लीज video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और दोस्तों इस video के डिस्क्रिप्शन में मैंने Voltas एयर कंडीशनर की बाइंग लिंक दे दी है, अगर आपको एसी बाय करना है तो बाय कर सकते हो या फिर प्राइस चेक कर सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching.